Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ASPIRIN TABLETS के बारे में। एस्पिरिन टैबलेट के बेसिक यूज़ के बारे में जानेंगे, उसके डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी करेंगे एंड जानेंगे उसके मैकेनिज्म, उसका DOSE क्या होता है, कॉन्ट्राइंडिकेशन एंड SIDE EFFECTS के बारे में। ASPIRIN की जो non steroidal anti inflammatory drug है, तो जानते हैं डिटेल में उसके बारे में। तो expert LECTURE BY AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being one lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सब्सक्राइब करिए चैनल, यूज़ करिए PHARMAROCKS, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से PHARMAROCKS की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जानिए ASPIRIN TABLETS के बारे में। तो it is a class of medication call NSAIDs. NSAIDs मतलब कि non steroidal anti inflammatory drug. और उसके केमिकल नाम के बारे में हम जानें तो it is a acetyl salicylic acid. यहाँ पे जो आप उसका स्ट्रक्चर देख रहे हैं तो ASPIRIN केमिकली है एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड और non selective COX inhibitor class of drug. कि नसेड्स के अंदर भी जो उसका डिटेल फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में हमने देखा था कि ASPIRIN कैटेगराइज होती है नॉन सिलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर्स के अंदर and chemically it is acetyl salicylic acid. तो ये अच्छे से याद रखिए। And it is a medication use to treat और to reduce the pain, fever और इन्फ्लामेशन, बिकॉज उसके पास एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक एक्शन भी है, जिसके कारण वो एनाल्जेसिक एक्टिविटी होने के कारण पेन रिड्यूस करता है, फिर फीवर को रिड्यूस करता है एंटीपायरेटिक एक्शन के कारण, एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन के कारण वो इन्फ्लेमेशन भी रिड्यूस करता है। Also work as a blood thinner. साथ में ASPIRIN का एक और बेनिफिशियल यूज़ है कि वो ब्लड थिनर के तौर पे काम करता है, as it prevent the clot formation of blood. कि ब्लड जो क्लोट हो जाता है उसका जो क्लोट फॉर्मेशन होता है उसको भी प्रिवेंट करता है ये ASPIRIN. और one of the medication comes under the class of antiplatelet drug और उसके पास एंटीप्लेटलेट एक्शन भी अवेलेबल है। तो ये बहुत सारे अलग-अलग यूजेस हम देखें तो ASPIRIN के होते हैं।
तो एस्पिरिन टैबलेट के हम बेसिक यूज़ के बारे में जानें तो prescribe for the following medical condition and also available over the counter. सबसे पहले तो हार्ट अटैक के अंदर प्रिस्क्राइब किया जाता है, risk of stroke, pain sensations को रिड्यूस करने के लिए, फीवर के ट्रीटमेंट के अंदर as a blood thinner and reduce the inflammation. तो ये सभी मेडिकल कंडीशंस के अंदर जो एस्पिरिन के जो टैबलेट है उनको प्रिस्क्राइब किया जाता है और उनको यूज़ करना होता है as per the direction of a physician की। यहाँ पे देख सकते हैं लेबल के ऊपर आर एक्स खास लिखा हुआ है। तो प्रॉपर डायरेक्शन एंड सुपरविजन के साथ ही एस्पिरिन टैबलेट्स को जो है वो यूज़ करना चाहिए। तो उसका जो ड्रग प्रोफाइल हम अच्छे से चेक करें तो एस्पिरिन केमिकली है एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड। उसके रूट देखें अलग-अलग कि कौन से रूट से ये मेडिसिन एडमिनिस्ट्रेट की जाती है, तो उसके ओरल टैबलेट होते हैं। रेक्टल रूट से भी रेक्टल सपोजिटरीज एंड पेसरीज वगैरह इंसर्ट की जाती है कि जब इन्फ्लामेशन है related to the bowel intestine related, तो उस वक्त रेक्टल रूट से भी उसको इंसर्ट किया जाता है to provide its anti inflammatory action. फिर लाइसिन एसिटाइल सैलिसाइलेट, ये एक ही उसका एक फॉर्म है कि जो इंजेक्शन के लिए एक पाउडर है कि यहाँ पे लिखा है कि पाउडर फॉर इंजेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये जो है वो इंट्रावेनसली और इंट्रामस्कुलरली पेशेंट को दिए जाते हैं। फिर उसकी बायोएबिलिटी हम देखें तो 80 से लेकर 100% के बीच में मिलती है। Protein binding 80 to 90% and formula हम देखें तो C nine H H eight O four उसकी फार्मूला है। तो एस्पिरिन किस तरह से काम करता है, तो यहाँ पे देखिए एस्पिरिन का जो टैबलेट है वो हमने आपको अच्छे से समझने के लिए दिखाया है और पूरा मैकेनिज्म पाथवे है कि जो अराचिडोनिक एसिड होता है वो कॉक्स वन एंड कॉक्स टू जो एंजाइम्स होते हैं उनकी मदद से फॉर्म करता है प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन जो फॉर्म होते हैं उनके हम फंक्शन देखें तो ये डायरेक्टली कोज द पेन की जब प्रोस्टाग्लैंडिन फॉर्म होता है तो वो बनता है मेडिएटर ऑफ पेन। यहाँ पे देखो लिखा है कि मेडिएटर ऑफ पेन, फिर साथ में मेडिएटर बनता है इन्फ्लामेशन एंड फीवर के लिए। तो enhance the pain inducing effect of bradykinin, कि ब्रेडिकाइनिन की जो पेन इंड्यूसिंग इफेक्ट होती है उसको एनहांस करता है ये प्रोस्टाग्लैंडिन, इंड्यूस करता है fever, mediator of pain and inflammation and fever. तो अराचिडोनिक एसिड कॉक्स वन और कॉक्स टू को यूटिलाइज करके प्रोस्टाग्लैंडिन का फॉर्मेशन करता है। तो Aspirin क्या करता है, रिड्यूस करता है PG synthesis by block the effect of COX one and COX two. तो यहाँ पे देखो कॉक्स वन की इफेक्ट को यहाँ पे इनहिबिट कर देगा और यहाँ पे कॉक्स टू। तो क्या होगा कि समझो कि कॉक्स वन ही नहीं मिलता तो आगे जाके ना ही प्रोस्टाग्लैंडिन्स फॉर्म होगा, तो धीरे धीरे प्रोस्टाग्लैंडिन का लेवल रिड्यूस होगा, जिसके कारण जीआई म्यूकोसल और प्रोटेक्शन होता है, होमोस्टेसिया होता है, पेन के जो मेडिएटर्स है वो सब क्या हो जाते हैं, धीरे धीरे कम हो जाते हैं। जिससे जब कोई पर्सन ये मेडिकेशंस खाता है तो उससे जो फीवर इंड्यूस होता था प्रोस्टाग्लैंडिन फॉर्मेशन से, तो Aspirin जो है वो उसको ट्रीट कर देती है। Aspirin जो है वो फीवर को धीरे धीरे कम कर देते हैं। सेम पेन मेडिएटर्स के काम करते थे, तो जब पेन के मेडिएटर्स कम हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली पेन सेंसेशन कम हो जाएगा और वो जो इंड्यूस करता था इन्फ्लामेशन एंड फीवर तो वो भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो इस तरह से ये Aspirin अपनी मैकेनिज्म दिखाती है by blocking the COX one and COX two के जो कॉक्स इनहिबिटर का जो काम करती है उससे उसकी फार्माकोलॉजिकल एक्शन मिलती है। तो aspirin is a non selective inhibitor of COX enzymes, कि जिसको हम साइक्लोऑक्सीजनेस एंजाइम्स कहते हैं, and suppress and reduce the prostaglandin synthesis. तो यहाँ पे देखिए फॉस्फोलिपिड्स यहाँ पे है और उस वो फॉर्म करते हैं अराचिडोनिक एसिड। तो जो Aspirin के जो मॉलिक्यूल्स है वो COX one and COX two को करते हैं ब्लॉक, जिसके कारण ना ही आगे ये प्रोस्टाग्लैंडिन फॉर्म होगा, ना ही उसका दूसरा वर्जन एच टू फॉर्म होगा, और जिसके कारण वो अपनी जो एक्शंस दिखाते हैं, लाइक समझो कि प्रोस्टाग्लैंडिन एच टू से आगे फॉर्म होता है थ्रोम्बोक्सेन ए टू। तो थ्रोम्बोक्सेन ए टू का जो फंक्शन हम देखें तो इंड्यूस प्लेटलेट एग्रीगेशन, मतलब कि जो प्लेटलेट्स की जो ब्लड क्लोटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल जो हमारे सेल है उनका एग्रीगेशन करवाता है, मतलब कि यहाँ पे जैसे इस तरह से प्लेटलेट्स का हो जाता है एग्रीगेशन, जिसके कारण क्या होता है, ब्लड क्लोट होता है, फिर पोटेंट वासोकंस्ट्रिक्टर बनता है, induce proliferation of vascular smooth muscles and cell and pro atherogenic उसकी इफेक्ट्स है। तो सिंपली हम देखें तो जब प्रोथ्रोम्बो थ्रोम्बोक्सेन ए टू जब फॉर्म होता है तो यूजुअली वो करवाता है ब्लड क्लोटिंग। ये जस्ट सिंपल आप याद रखिए कि ब्लड क्लोटिंग करवाता है बिकॉज़ प्लेटलेट का करवाता है ये एग्रीगेशन, प्लेटलेट्स को एक दूसरे के नज़दीक लाने में हेल्प करता है। अब समझो कि आप ASPIRIN किसी पर्सन को देते हैं तो क्या होता है कि ASPIRIN ब्लॉक करेगा ये कॉक्स वन एंड कॉक्स टू, जिसके कारण ना ही प्रोस्टाग्लैंडिन जी टू होगा, जी टू नहीं होगा तो एच टू भी नहीं बनेगा, और एच टू नहीं बनेगा तो प्रोथ्रोम्बेक्स सॉरी थ्रोम्बोक्सेन है वो भी फॉर्म नहीं होगा, और वो फॉर्म नहीं होगा तो ब्लड क्लोटिंग जो है वो नहीं होगा। सो ब्लड क्लोटिंग को प्रिवेंट करेगा इस तरह से aspirin. Thus is provide is anti inflammatory action, anti platelet action and analgesic activity. तो ये सभी पाथवेज को कर देगा वो ब्लॉक, और उस तरह से उसकी हमें फार्माकोलॉजिकल एक्शन मिलती है। तो लो DOSE के अंदर कॉक्स वन और हाई DOSE के अंदर वो कॉक्स टू को इनहिबिट करती है, जिसके कारण जो प्रोस्टासाइक्लिन जो बनता है कि जो इनहिबिट करता है प्लेटलेट एग्रीगेशन, इंड्यूस करता है वासोडाइलेशन, तो वो सब भी इफेक्ट को जो है वो रिवर्स करती है हायर DOSE के अंदर। बट जब नॉर्मल DOSE लेते हैं हम तो वो ब्लड क्लोटिंग को प्रिवेंट करवाने में हेल्प करता है। तो मेन कॉन्सेप्ट यहाँ पे यही है कि जो कॉक्स वन और कॉक्स टू इनहिबिट हो जाने के कारण प्रोस्टाग्लैंडिन ही नहीं बनता, और प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा तो आगे जाके थ्रोम्बोक्सेन वगैरह भी फॉर्म नहीं होगी। तो इस तरह से उसकी एंटीप्लेटलेट एक्शन मिलती है और प्रोस्टाग्लैंडिन ब्लॉक होने से anti inflammatory and analgesic effects हमें मिलती है। तो इसी के कारण जो उसके हम इंडिकेशंस देखे, जो यूजेस देखे, तो माइल्ड टू मॉडरेट जो पेन होते हैं, जैसे कि हेडेक है, बैक एक है कि जो बैक पेन होता है, किस तरह से जो पर्सन को बैक पेन हो रहा है, तो बैक पेन के अंदर भी ये मेडिसिन काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होती है। जॉइंट्स पेन के अंदर, टूथेक की जो टूथ के अंदर पेन है, पीरियड्स के वगैरह के जो पेन, उस वक्त भी इफेक्टिव है। Antipyretic in fevers, anti inflammatory in acute rheumatic fever, rheumatoid arthritis, osteoarthritis की जो इन्फ्लामेटरी रिलेटेड कंडीशन से ये सभी के अंदर काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है ये मेडिकेशन। फिर एंटी प्लेटलेट एजेंट के तौर पे काम करता है in atherosclerotic diseases, post operative myocardial infarction, post stroke patient, यह सभी के लिए ये काफ़ी असरदार साबित होती है एज अ एंटी प्लेटलेट।
तो एंटीपायरेटिक एक्शन के कारण फीवर की ट्रीटमेंट करने के लिए, एंटी इन्फ्लेमेटरी के कारण जो इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए, एनाल्जेसिक इफेक्ट के कारण जो पेन किलर के तौर पे भी वो काम करता है, एंड एंटीप्लेटलेट होने के कारण जो ब्लड क्लोटिंग को जहाँ पे प्रिवेंट करके जो डिसीज की ट्रीटमेंट करनी है उसमें भी वो हेल्पफुल बनती है। तो aspirin is prescribe in small doses as means to lower the risk of heart attack and prevents clotting action of platelet. But कब? कि जब उसको आप स्मॉल DOSE में देंगे, बिकॉज स्मॉल DOSE में वो कॉक्स वन को इनहिबिट करता है, जिसके कारण आगे प्रोस्टाग्लैंडिन और थ्रोम्बोक्सेन का जो फॉर्मेशन है वो इनहिबिट हो जाता है, जिसके कारण वो अपनी एंटीप्लेटलेट एक्शन देता है, ब्लड क्लोटिंग को प्रिवेंट करवाता है। सेकंड है, it can help to prevent a heart attack और clot related stroke by interfering with how the blood clot. अगर समझो कि ब्लड क्लोट नहीं होगा, ब्लड थिक नहीं होगा और वो थिन रहेगा, तो हार्ट अटैक और जो स्ट्रोक के जो चांसेस है वो भी काफ़ी रिड्यूस हो जाते हैं। Thus aspirin work as a blood thinner to stop, stop it from clotting. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि वो ब्लड थिनर के तौर पे भी काम करती है। उसका एक पावरफुल कॉम्बिनेशन हम देखें तो जो क्लोपिडोग्रेल है और ASPIRIN, ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन जो बनता है, कई बार एटोरवास्टेटिन भी उसके साथ कॉम्बिनेशन में होती है, तो may lower the risk for major ischemic events among the patient with minor ischemic stroke और high risk transient ischemic attack compare with aspirin alone. मतलब कि जो आइकेमिक अटैक्स होते हैं कि जैसे कि हार्ट अटैक्स वगैरह होते हैं, स्ट्रोक होता है हार्ट के अंदर, तो ऐसी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए या फिर उसके जो रिस्क है उसको रिड्यूस करने के लिए ASPIRIN समझो कि सिंगल लेता है कोई पर्सन, उसके कंपेयर में जब उसका कॉम्बिनेशन क्लोपिडोग्रेल के साथ हो या फिर एटोरवास्टेटिन के साथ हो तो काफ़ी रिड्यूस करता है risk of heart attack and stroke. Atorvastatin, तो ये उसके काफ़ी बेनिफिट्स है कि एटोरवास्टेटिन, ASPIRIN, ये दोनों कॉम्बिनेशन लोअर करेगा risk of heart attack and stroke. उसी तरह से क्लोपिडोग्रेल के साथ ASPIRIN का कॉम्बिनेशन या फिर उसके अंदर आप एटोरवास्टेटिन भी कॉम्बाइन में यूज़ करते हैं तो ये कॉम्बिनेशन जो है वो lower the risk of heart attack. तो ये काफ़ी इफ़ेक्टिव उसका बेनिफिट हम कह सकते हैं, यूज़ कह सकते हैं। डोजेस के बारे में जाने तो इसका जो DOSE है 300 से लेकर 600 mg, 300 से लेकर 600 mg TDS, मतलब कि three times a day, three times a day के दिन में तीन बार पेशेंट लेता है as per the direction of physician, और वो प्रोवाइड करेगा उसके analgesic, antipyretic and anti inflammatory action, और ये रहेगा as per the direction of physician. तो इसके कुछ मार्केटेड फॉर्मुलेशंस हम देखें तो ये जो आप देख सकते हैं कि ecosprin के जो टैबलेट्स आते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ है as per I P one fifty M G, और दूसरा है यहाँ पे सेवेंटी फाइव एम जी के ASPIRIN के जो tablet anti inflammatory and analgesic effect के तौर पे। तो seventy five to one fifty M G O D, मतलब कि वंस अ डे, जो मायोकार्डियल इन्फ्रेक्शन और स्ट्रोक के लिए कि जब उसको लोअर DOSE में आप यूज़ करते हैं तो ये उसके बेनिफिशियल इफेक्ट आपको मिलते हैं, और हायर DOSE के अंदर एंटीपायरेटिक, एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक इफेक्ट आपको मिलेगी। तो डिपेंड करता है किस तरह की फार्माकोलॉजिकल एक्शन चाहिए, उसके तरह से ये डोजेस जो लिए जाते हैं as per the direction of physician. And usually therapy start with lower dose to avoid the adverse effect. कि अगर समझे कि मायोकार्डियल इन्फेक्शन और स्ट्रोक की ट्रीटमेंट करनी है तो लोअर DOSE 75 mg से स्टार्ट किया जाता है, और उससे समझो कि पेशेंट को ट्रीट नहीं होता तो फिर आगे जाके 150 mg OD भी उसको दे सकते हैं। तो ये है उसके डोजेस के बारे में। फिर उसका एक पॉपुलर डोजेस पर हम आपने देखा होगा कि जो disprin के जो टैबलेट्स होते हैं, तो disprin जो है वो एफरवेसेंट टैबलेट्स के कैटेगरी में हम रखते हैं कि जो एफरवेसेंट टैबलेट होते हैं कि जब उसको आप पानी में डालते हैं तो उसके ये इस तरह से आपको एफरवेसेंट मिलते हैं, और ये एफरवेसेंट के कारण ये टैबलेट जो है वो फटाफट से हो जाती है डिज़ोल्व, और ये डिज़ोल्व होने के बाद जो वाटर होता है वो पेशेंट को लेना होता है, तो इजी टू स्वेलो भी बन जाता है, या फिर आप वाटर के अंदर डिस्पर्स करके भी ये ASPIRIN के एफरवेसेंट टैबलेट्स ले सकते हैं। और वो यहाँ पे उसके लिखे कि effective for headache, muscular pain, sore throat, inflammation and fever, because इसका जो DOSE है वो 300 mg ये वाला है और ये वाले टैबलेट्स आप देखो तो 500 500 mg। तो जब हायर डोज में यूज़ होती है तो Aspirin काम करती है analgesic, antipyretic and anti inflammatory के तौर पे। और उसके जो लोअर डोजेस बनाए गए हैं 75 और 150, तो वो एंटीप्लेटलेट का काम करती है, रिड्यूस करती है risk of heart attack and stroke. अब सभी मेडिकेशंस के साइड इफ़ेक्ट होते हैं, वैसे Aspirin के भी है। तो Aspirin के जो ओवरडोज होता है, Aspirin के ओवरडोज के अंदर या फिर उसका जब कोई पर्सन मिसयूज़ करता है, एक्सेसिव यूज़ करता है, तो गैस्ट्रिक म्यूकोसल डैमेज हो सकता है कि जिसको हम कहते हैं पेप्टिक अल्सर का फॉर्म होना। तो जो स्टमक के लाइनिंग्स के ऊपर आप ये जो देख सकते हैं यहाँ पे, तो जो पेप्टिक अल्सर जो फॉर्म होता है वो उसकी एक मेजर साइड इफ़ेक्ट है कि यहाँ पे ये देख सकते हैं ये वाले पेप्टिक अल्सर जो फॉर्म होता है। फिर हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है, सैलिसाइलिज्म की जिसके अंदर पर्सन फील करता है डिजीनेस को, टिनाइटस मतलब कि ईयर रिंगिंग का जो हम प्रॉब्लम कहते हैं कि कान के अंदर जब कोई रिंगिंग होता हो वैसा फील होना, वर्टिगो मतलब कि चक्कर आना, फिर reversible impairment of hearing and vision मतलब कि हियरिंग एंड विजन की जो कैपेसिटी है वो अल्टर होना, एक्साइटमेंट एंड मेंटल कंफ्यूजन हो जाता है, हाइपर वेंटिलेशन कि ये जो डायग्राम में दिखा है उस तरह से start to breathe very fast, person जो है वो काफ़ी फास्ट ब्रीथिंग करने लगता है कि ब्रीथ इन काफ़ी फास्ट है कंपेयर टू ब्रीथ आउट। फिर इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है, लीवर इंजरी होती है एंड एक्यूट सैलिसाइलेट पॉइजनिंग। तो ये सब उसके हम कह सकते हैं कि major side effect due to the overdose. इसीलिए सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना चाहिए, प्रॉपर जो डायग्नोसिस के साथ ही जितने दिन तक थेरापी चाहिए उतनी ही मेडिकेशंस यूज़ करनी चाहिए। समझो कि किसी का सेवन डेज़ तक ट्रीटमेंट लेनी है, फाइव डेज़ तक है, थ्री डेज़ है, तो उतनी जितनी लिमिट है उतनी ही टैबलेट यूज़ करनी चाहिए और as per the direction of the physician. Contraindications उसके बनते हैं कि जब उसके साइड इफ़ेक्ट जब हम देखें तो उसके कारण जो पेशेंट ऑलरेडी पेप्टिक अल्सर वाले हैं उनके लिए ये बन जाएगी कॉन्ट्राइंडिकेशन। बिकॉज Aspirin के साइड इफ़ेक्ट है कि वो पेप्टिक अल्सर कर सकती है और समझो कि पेप्टिक अल्सर वाले को आप Aspirin दोगे तो उसकी कंडीशन और ख़राब हो सकती है। तो do not use Do not use when person is suffering from peptic ulcer, bleeding disorders की किसी को ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स है तो उस वक्त भी ASPIRIN नहीं देनी चाहिए। हाइपर सेंसिटिविटी है नसेड्स की तो उस वक्त भी इसको अवॉइड करिए। Under twelve years of children तो छोटे बच्चों को ये ASPIRIN नहीं देनी चाहिए। लीवर डिसीज के जो पेशेंट है उनको भी अवॉइड करिए। प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन के दौरान भी ASPIRIN को यूज़ ना करें। Do not use the aspirin during the pregnancy and lactation and also for the patient of chicken pox and influenza infection, because इस, ये कंडीशंस में यूज़ करने के कारण वो कॉम्प्लिकेशंस और बढ़ा सकता है कि पेप्टिक अल्सर कर सकता है और ज़्यादा ख़राब, ब्लीडिंग इंक्रीज करवा सकता है, जिसके कारण प्रेगनेंसी और लैक्टेशन के दौरान वो कॉन्ट्राइंडिकेशन में है कि उसके कारण शायद जो एबॉर्शन या फिर मिसकैरेज जैसा भी हो सकता है, फिर लीवर डैमेज करवा सकता है, हाइपर सेंसिटिविटी हो सकती है जिस तरह से ये रैशेस वगैरह डेवलप हो जाते हैं, स्किन के ऊपर एलर्जी रिएक्शन देखने को मिलती है, तो उसके कारण ये आ जाएगा कॉन्ट्राइंडिकेशंस के अंदर, ये सब मेडिकल कंडीशंस के अंदर। So thank you for watching and attending this lecture. जरूर से लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.